राधे राधे एवरीवन, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ Navratri Puja samagri। बहुत सिंपल सादा सामग्री इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी। तो आपके पास अगर चौकी है तो आप चौकी ले लीजिए, अगर आपके पास चौकी नहीं है तो आप यहाँ पर पटे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम मैं आपको पटे पर ही पूजा करके दिखाने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो इस तरह से देखिए आप पटा भी ले सकते हैं, अगर चौकी है तो ज़्यादा अच्छा रहता है, सारा सामान अच्छे से बैठ जाता है वहाँ पर। अगर पटा है तो आप यहाँ पर पटा भी ले सकते हैं। इसके बाद देखिए माता रानी की आप तस्वीर भी ले सकते हैं। इसमें देखिए सारी माता रानियों के इसमें फ़ोटो हैं, तो इस तरह की अगर तस्वीर है तो बहुत अच्छा है, आप पूजा में तस्वीर ज़रूर रखें। और शरद नवरात्रि में माता रानी के पार्थिव रूप का पूजन किया जाता है, यानी मिट्टी की मूर्ति घर में लाकर नौ दिन तक इनको अपने घर में रखा जाता है, बाद में इनका विसर्जन किया जाता है। तो ठंडी की जाती है मूर्ति और इसके बाद जो है ना सर्दी पड़ना स्टार्ट हो जाती है, तो पार्थिव रूप का भी पूजन किया जाता है सर शरद नवरात्रि में। तो इस तरह की मूर्ति आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। शरद नवरात्रि के आते ही ये मूर्तियाँ जो है ना मार्केट में मिलने लगती है। अगर आपको मिल जाए तो आप इस पार्थिव रूप का पूजन ज़रूर करें नवरात्रि में। तो इनका ही विशेष महत्व रहता है शरद नवरात्रि में। तो आप ये मूर्ति ज़रूर लेकर आएँ अपने घर में। तो इसके बाद चलिए नेक्स्ट मैं चीज़ आपको दिखा दूँ कलश के बारे में। आप चाहें अगर घट स्थापना करना चाह रहे हैं आप, आप तो आप मिट्टी के कलश का यूज़ करें। अगर आप नॉर्मली कलश रखना चाह रहे हैं माता रानी का तो आप यहाँ पर मिट्टी के कलश का यूज़ कर सकते हैं, तांबे के कलश का आप यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो पीतल के कलश का भी यहाँ आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। स्टील यूज़ नहीं की जाती पूजा में, इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप मिट्टी का कलश लेके आइए, बहुत सस्ता आ जाता है और बहुत अच्छा भी रहता है मिट्टी का कलश। तो इस तरह का छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से देख लें। इसके बाद देखिए चावलों की आवश्यकता हमें बहुत ज़्यादा होती है नवरात्रि की पूजा में, तो हो सके तो आप साजे चावल लेने हैं आपको। चावल जो है ना बिल्कुल भी टूटे फूटे नहीं होने चाहिए। अगर कोशिश करें कि साजे चावलों का ही आप यूज़ करें। और चावल जो है ना हमें ज़्यादा मात्रा में चाहिए होते हैं, जैसे कि एक कटोरी भरकर आप इतनी बड़ी वाली कटोरी जो है ना भरकर आप चावल ले लें। इस तरह से देखिए आपको चावल चाहिए। इसके बाद देखिए आपको चाहिए कलश के लिए नारियल, तो जटा वाला नारियल जो है ना कलश पे यूज़ किया जाता है। तो इस तरह का आप नारियल ले लें, पानी वाला नारियल इसे बोला जाता है। तो इस तरह का नारियल आप कलश के लिए ज़रूर ले लें। इसके बाद देखिए नवरात्रि में हमें सिपाड़ी और हल्दी की गांठ की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसके बिना जो है ना पूजा एकदम अधूरी होती है। जिन लोगों के पास गौरी गणेश नहीं है तो हल्दी और सिपाड़ी से ही जो है ना गौरी गणेश बनाए जाते हैं। अगर आप षोडश मात्र का बनाना चाह रहे हैं तो उसमें भी सिपाड़ी का ही यूज़ किया जाता है। नवग्रहों में भी सिपाड़ी का ही यूज़ किया जाता है। तो ये आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में चाहिए और कलश में भी जो है ना सिपाड़ी और हल्दी की गांठ डाली जाती है। इसके बाद देखिए आपको चाहिए फूल, तो फूल भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। हमें डेली नवरात्रि के पूजा में हमें डेली फूल चाहिए और अलग-अलग फूल जो है ना नवरात्रि के नौ दिन में चढ़ाए जाते हैं। अगर आप चाहोगे तो इसका वीडियो भी मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगी। तो फूल माला आप डेली मंगाएं अपने घर में। तो इस तरह से देखिए फूल माला ले लें आप।
इसके बाद देखिए कलश के लिए हमें चाहिए होते हैं आम के और अशोक के पत्ते। तो आज जो है ना किसी कारण से मुझे मिल नहीं पाए, इसलिए मैं यहाँ पर फ़ोटो लगा देती हूँ। तो आम के अशोक के पत्ते आप कलश के लिए ज़रूर रखें। इसके बाद देखिए आपको चाहिए डेली भोग में पान के पत्ते। पान के पत्ते भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं भोग में। तो डेली आप पान के पत्ते, एक से दो पान के पत्ते आप अपने घर में ज़रूर लेकर आएँ, इन पर ही आप भोग ज़रूर लगाएँ माता रानी का। इसके बाद चाहिए हमें धूप बत्ती। तो धूप बत्ती भी नवरात्रि में डेली जलाई जाती है, सुबह शाम आप डेली धूप बत्ती जलाएंगे। तो इस तरह से मैं हम जो है ना अपने घर में इस तरह से बाती बनाकर रखते हैं धूप बत्ती की। तो आपके पास जिस तरह से हो आप उस तरह का यूज़ कर सकते हैं। हम इस तरह से बनाते हैं, इसलिए हम जो इकट्ठे बना के रख लेते हैं और इसे ना सुबह शाम डेली नवरात्रि में जलाते हैं। तो आप ये ज़रूर लिख लें अपनी लिस्ट में, जो पूजा की लिस्ट आप बनाने वाले हैं। इसके बाद चाहिए हमें लौंग इलायची। तो लौंग इलायची भी जो है ना पूजा में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है नवरात्रि की पूजा में। लौंग का माता रानी को भोग लगाया जाता है, इलायची भी ज़रूर चढ़ाई जाती है, हवन भी जो है ना लौंग से ही किया जाता है। तो उसका वीडियो मैं अपलोड करूँगी, आप चेक ज़रूर कीजिएगा और लौंग इलायची को भी अपनी लिस्ट में लिख लीजिएगा। तो लौंग इलायची जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद में आप नवरात्रि में माता रानी की सुबह शाम आरती की जाती है। तो इस तरह से आप रुई की बाती बनाकर पहले से रख लें, ताकि सुबह शाम जब आप आरती करें। देखिए नवरात्रि में इतना वक्त नहीं मिल पाता, सुबह भी पूजा में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, शाम को भी डेली पूजा होती है। तो आप इस तरह से नवरात्रि में रुई की बाती बनाकर पहले से रख लें। अभी टाइम है तो आप बना के रख लें। आप मार्केट से लाना चाहते हैं तो आप उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह की बाती जो है ना हम पहले से बना के रख लेते हैं। इसके बाद जो है ना आपको चाहिए अखंड दीपक। अगर आप अखंड ज्योति के लिए दीपक, आप चाहें तो अखंड ज्योति इस तरह का बड़ा पीतल का दीपक आता है, आप उसमें भी जला सकते हैं, कटोरे में भी जला सकते हैं, एक मिट्टी का दीपक आता है उसमें भी आप अखंड ज्योति जला सकते हैं। तो इसके भी बहुत सारे तरीके हैं हैं और इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर है, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। तो आपकी जैसी सुविधा हो उस हिसाब से आप अखंड दीपक अगर, अगर जलाना चाहते हैं तो वो जला सकते हैं। और डेली आरती में भी हमें दीपक की आवश्यकता होती है और इतना बड़ा जो है ना हमें दीपक लेना है कि जब हम आरती करें तो कम से कम बाती जो है ना आधा एक घंटा ज़रूर जले आरती करने के बाद। तो इतना बड़ा दीपक आप ज़रूर लें आरती के लिए। इसके बाद हमें चाहिए हल्दी। हल्दी भी नवरात्रि में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। सबसे पहले जब हम नीचे चौकी रखते हैं ना तो उसके नीचे भी हल्दी से ही लीपा जाता है, क्योंकि देखिए गोबर हर जगह जो है ना उपलब्ध नहीं होता, तो हल्दी भी हमें चाहिए, तो हल्दी भी आप इस पूजा में ज़रूर रखें। इसके बाद गंगा जल। गंगा जल भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब हम पूजा स्टार्ट करते हैं ना करना, तो उसके नीचे थोड़ा सा गंगा जल ही छिड़का जाता है और कलश में भी जो है ना गंगा जल ही डाला जाता है, तो गंगा जल भी आप ज़रूर रखें। नवरात्रि की पूजा में घी की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। देखिए सुबह शाम जो है ना हवन किया जाता है, आरती भी सुबह शाम की जाती है, वो भी घी के दीपक से की जाती है। अगर आप घी की अखंड ज्योति जलाना चाहते हैं तो उसमें भी जो है ना घी का ही यूज़ होगा। आप आप चाहें तो अखंड ज्योति जो है ना तिली के तेल की, सरसों के तेल की भी अखंड ज्योति आप जला सकते हैं। तो यहाँ पर घी की भी आवश्यकता होगी और सरसों का तेल अगर आप यूज़ कर रहे हैं, तिली का तेल अगर अखंड ज्योति के लिए यूज़ कर रहे हैं तो वो भी आपको आवश्यकता होगी। इसके बाद देखिए माता रानी के लिए सुहाग का सामान और लाल कलर की चुन्नी की आवश्यकता होती है और आप चाहें तो यहाँ पर सोलह श्रृंगार भी माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। सोलह श्रृंगार का वीडियो भी मेरे चैनल पर है, आप उसे जाकर चेक कर सकते हैं। तो नवरात्रि में माता रानी के लिए सुहाग का सामान और इस तरह की चुन्नी आप ज़रूर लेकर आएँ। ये सादा सिंपल जो है ना सुहाग का सामान मैं इस वीडियो में आपको दिखा रही हूँ। आप अपने श्रद्धा के अनुसार माता रानी को सुहाग चढ़ा सकते हैं। इसके बाद देखिए नवरात्रि में जो है ना बतासे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। माता रानी को डेली बतासे और लौंग का ही भोग लगाया जाता है। तो बतासे आप ज़्यादा मात्रा में लेकर आए। यहाँ पर मैं थोड़े से दिखा रही हूँ, लेकिन आपको थोड़े से ज़्यादा मात्रा में बतासे लेकर आना है। बतासे से ही हवन किया जाता है। तो नौ दिन तो नौ दिनों तक जो है ना बतासों का ही भोग लगाया जाता है। तो आपको इस तरह से बतासे लेकर आना है। इसके बाद देखिए माता रानी को डेली फलों का भोग भी लगाया जाता है। तो डेली आप चाहे तो अलग अलग फलों का भी भोग लगा सकते हैं माता रानी को। आप चाहें तो पाँच तरह के फल जो है ना डेली पाँच तरह के फल माता रानी पर चढ़ा सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको चाहिए किशमिश। किशमिश माता रानी पर ज़रूर चढ़ाई जाती है। किशमिश और कटी हुई मिश्री, जो कि मैं वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ। इस तरह की देखिए कटी हुई मिश्री आती है, ये माता रानी का सर्वप्रिय भोग है। तो आपको डेली किशमिश और मिश्री का भोग माता रानी को ज़रूर लगाना है, विशेष रहता है। और दूसरी बात ये होती है, आपके घर में जैसी परंपरा चली आई हो माता रानी को भोग लगाने की, वो परंपरा आप ज़रूर निभाएँ। देखिए हमारे यहाँ जो परंपरा है वो हम आपको वीडियो में दिखाते हैं। इसके अलावा जो आपके घर की परंपरा है उसे ज़रूर निभाएं। इसके बाद देखिए कपूर, कपूर बहुत बड़ा दिखा रही हूँ आपको। मेरे यहाँ बड़ा कपूर था, बड़ा पैकेट है ना कपूर का, वो था। तो आप अपने हिसाब से कपूर ज़रूर लेकर आएँ, कपूर भी पूजा में ज़रूर आवश्यकता होती है। इसके बाद चंदन पाउडर, तो चंदन पाउडर किसी ने मुझसे पूछा था आप कौन सा यूज़ करते हो, तो देख लीजिए आप गौर से, ये जो है ना चंदन पाउडर हमारे घर में आता है, बहुत अच्छा है, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। तो इस तरह का जो है ना चंदन पाउडर हम यूज़ करते हैं, आपको जौन सा पसंद हो वो आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिए हमें चाहिए गुलाल, तो गुलाल देखिए आप वीडियो में ध्यान से देखिए, इस तरह का गुलाल होता है। रोली पूजा में बहुत आवश्यक होती है, तो रोली आप ज़रूर चढ़ाएँ। इसके बाद देखिए आपको चढ़ानी है सिंदूर। सिंदूर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है माता रानी की पूजा में, नवरात्रि में सिंदूर विशेष रहता है और सिंदूर से जो है ना हवन भी किया जाता है, वो मैं हवन की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इस तरह का देखिए सिंदूर का पैकेट आता है, तो आप इस तरह के दो पैकेट ले आइए, पर्याप्त रहेंगे आपके जो है ना नवरात्रि में पूरे अच्छे से हो जाएगा सिंदूर। तो इस तरह का सिंदूर का पैकेट आप ज़रूर लेकर आएँ। उसके बाद देखिए गाय के गोबर का कंडा, इसे उबला भी बोला जाता है। इस तरह के छोटे छोटे कंडे मैं अपने घर में बना के रखती हूँ ताकि इससे जो है ना हवन बहुत अच्छे से हो जाता है। अगर आपके पास नहीं है ना तो आप हवन की लकड़ियों का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। दोनों तरीके हैं, दोनों तरीक़ों से बहुत अच्छे से हवन हो जाता है। जो भी आपके पास हो उसे आप यूज़ करें। इसके बाद देखिए हवन कुंड की भी हमें आवश्यकता होगी। अगर आपके पास तांबे का इस तरह का हवन कुंड है आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आप बड़ा दीपक ले लीजिए, उसमें भी आप आसान तरीके से जो है ना हवन कर सकते हैं।
जो कि मिट्टी का दीपक आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। और हमारे यहाँ तो इसी में हवन होता है, आप उसकी शक्ल देखकर भी आपको पहचान गए होंगे, पूरा काला हो चुका है। बहुत बार इसको घिस घिस लिया है मैंने, क्योंकि डेली यूज़ होता है ना, इसलिए काला हो जाता है। इसके बाद जो है ना, यहाँ पर कलावा और जो है ना, जनेऊ आपको ज़रूर चढ़ाना है। गणेश जी पर जनेऊ चढ़ाया जाता है तो कम से कम सात से आठ जनेऊ आप अपने घर में ज़रूर लेकर आए नवरात्रि में। उसके बाद देखिए यहाँ पर कलावा भी हमें ज़रूर चाहिए। इसके बाद जो विशेष चीज़ होती है वो है अबीर। अबीर आपको ज़रूर चढ़ाना है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं अबीर क्या होता है, तो इसको देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। इस तरह का अबीर रहता है, इसको चमकीला टाइप का रहता है, इसे अबीर बोला जाता है। माता रानी पर ज़रूर चढ़ाया जाता है, हर पूजा में चढ़ाया जाता है अबीर। तो इस तरह की आप देखिए छोटी छोटी डिब्बियाँ आती हैं मार्केट में, आप इस तरह से लेकर आ जाइए, काफ़ी समय तक चलती है क्योंकि थोड़ा थोड़ा चढ़ाया जाता है। अगर आप जवारे बोना चाहते हैं तो जौ की भी आपको आवश्यकता होगी। तो इस तरह के इतने बड़े कटोरी में भरे हुए जौ ले लें, उनको गलाकर आपको जौ बोने हैं। गलाकर जवारे बोने से जवारे जो है ना बहुत अच्छे उगते हैं। तो आपको जौ की भी आवश्यकता होगी अगर आप जवारे बो रहे हैं तो जौ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इसके बाद चाहिए हमें हवन सामग्री। तो हवन सामग्री की भी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। आप चाहे मार्केट से ला सकते हैं, आप चाहें तो इसे घर पर भी बना सकते हैं। इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर है। और इसके बाद चाहिए आपको एक चांदी का कलदार और इत्र। इत्र भी माता रानी पर डेली चढ़ाया जाता है, तो इत्र और चांदी का कलदार आप ज़रूर रखें, क्योंकि कलश में और घृत मातृका पर भी चांदी का कलदार ही चढ़ाया जाता है, तो विशेष रहता है। वैसे तो देखिए दो चांदी के कलदार हमें चाहिए, आप चाहें तो एक चांदी का कलदार ले लें और एक सिंपल कलदार भी आप ले सकते हैं। तो किस तरह से यूज़ करना है वीडियो में मैं आपको दिखा दूंगी। तो यही सारी सामग्री आपको नवरात्रि में आवश्यकता होगी, तो ये सारी सामग्री की आप लिस्ट बना लें। और बहुत ज़्यादा सामग्री मैंने नहीं बताई है, जो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वही सामग्री मैंने इस वीडियो में आपको दिखाई है। मिलूंगी आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, और कृपया करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।